तो आज हम बात करेंगे क्या एक से बॉड़ी हीट होती है क्या उससे एकनी की प्रॉल्म होती है जहां इंडिया में हम रहते हैं लगभा साथ-ाथ-महेने गर्मी रहती है यहां पर तेमप्रेचा 50 डिग्री तक हिट होता है समर्स में तो यहां पर यह मित को क्लियर करना बहु टेखनी होता है मैं आज इस टॉपिक पर बात करने की आपसे कोशिश करूँगा उससे पहले अगर आपने मेरे चाल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा तो नीचे सब्सक्राइब बटन बटन क्लिक करके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं इसका फाइदा यह होगा कि जब विडियो आएगा तो आप लोगों को पता लग जाए करेगा और जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर दिया है वो बेल बटन पर क्लिक करना ना भूलें चलिए शुरू करते हैं दोस्तों तो इंडिया में बहुत बड़ी मित है कि एक से गर्मी होती है एक से बाड़ी हीट ज जितने भी हमारे जो fat contain वाले जो healthy fats contain वाले food है उनमें body heat होती है उनमें body heat generate होती है तो मैं आप से अभी stats share करता हूं कि whole egg और egg white में difference क्या होता है जैसे कि आप इस slide में देख पा रहे हैं ये मेरे पाँ egg white के stats है और यहाँ पर मेरे पास whole egg के stats है आप देख पा रहे हैं कि egg white में cholesterol 0 है and fat भी 0 है यहाँ पर whole egg में protein थोड़ा बढ़ जाता है वहाँ पर 4 ग्राम मिलता है यहाँ पर 6 ग्राम मिलता है मतलब egg yolk के अंदर 2 ग्राम protein एक्स्ट्रा होता है पर उसके साथ आपको fat मिल रहा है और यहाँ पर cholesterol भी मिल रहा है अब क्या होता है जब आप whole egg consume करते है तो आपकी body में heat generate होती है और उससे acne का खतरा बढ़ जाता है पर वही पर अगर आप egg white खा रहे हैं चाहे आप कितने ही खा रहे हो जैसे अगर आप 10 egg white खा रहे है या 20 egg white खा रहे है तो भी आपको body heat की problem नहीं आएगी क्योंकि egg white में सि body heat generate होती है जो आपकी body heat से acne होता है वो सिर्फ fatty foods के थ्रूए होता है अगर आप ज्यादा nuts खा रहे हैं आप ज्यादा flaxseed खा रहे हैं जिसे हम LC बोलते हैं हिंदी में अगर आप whole egg consume कर रहे हैं egg white के साथ योग ज्यादा खा रहे हैं तो उस cases में आपकी body heat generate होगी और आपको acne की problem arise हो सकती है पर वही पर अगर आप egg white consume करते हैं तो आपको acne की problem नहीं होगी पर जैसे कि मैंने बता रखा है कि ज्यादा fat आपकी body के लिए सही नहीं है अगर आप ज्यादा भी saturated fat consume कर रहे हैं 15-20 gram के limit cross कर रहे हैं तो आपको acne की problem definitely होगी तो दोग समझते हैं ज्यादा ए आप तीन whole eggs consume कर रहे हैं with yolk तो आपको acne की problem नहीं होगी पर condition उसके साथ यह है कि जो बाकी दिन की आपका nutrition है वो सही हो अगर आप दिन मर oil का use कर रहे हैं अपने जो refined oil होता है kitchen में हमारी जो देशी घी होता है उसका use कर रहे हैं तो definitely आपको acne की problem होगी आपकी body heat तो वहाँ से generate हो रही है इसमें अंडो का care roll जो आप उयली उसकर रहे हैं अपसे सबजियों में refined oil देशी घी जो आप ज़्यादा oil डाल रहे है body heat वहाँ से generate हो रही है कोशिश करिए उसको कम करने की यहाँ पर तो दो या तीन whole egg मैंने बोली रखा है दो या तीन whole egg कंजन कर सकते हैं एक या तो आप ले सकते हैं almonds, badam, kaju और वहाँ पर आगए flaxseed का एक चमच ले सकते हैं तो आप वह ज़्यादा नहीं ले रहे हैं आप 2 serving nuts ले रहें 2 handful पूरे दिन में निवर बीस almonds खा रहे हैं 7-8 walnut के kernels खा रहे हैं तो उसमें problem नहीं आएगी बात या आती है जो आपके घर म नहीं होती है अगर ज़्यादा एक whole ex consume कर रहे हैं दिन में 7-8-10 whole ex consume कर रहे हैं तो definitely वहाँ आपकी बाडी में इतना ज्यादा fat जा रहा है और fat से होता क्या है जब आप fat consume करते हैं body में तो आपकी जो pores होते हैं pimple का क्यारण क्या होता है pimple का reason है main reason वह होता है आपके जो pores हो होते हैं जहां से पसीना भार आता है वो ब्लॉक हो जाते हैं और जब वो पोर्स ब्लॉक हो जाते हैं तो डेफिनेटली वहाँ पर एकसेस ओयल जमकर आपको एक्ने की प्रॉलम आती है तो यह जो पोर्स close हो जाते हैं जो block हो जाते हैं पोर्स यह इसका reason होता है fat तो आप अगर fat की अपनी जो dose है दिन में वो कम कर जाएंगे चाहे saturated fat हो जाब unsaturated fat unsaturated fat आप फिर भी ले सकते हैं जो olive oil कर रहे हैं जो कर सकते हैं दिन में आप अपनी सब्जियों में olive oil का यूज़ करें इस saturated fat की limit को कम करें प्रोटीन से कभी भी आपको acne या body heat generate नहीं होगी में जो body heat generate होती है जो बाहर से meat खाते हैं आप लोग वो उसमें कितना oil डाला होता है और लोगों ने आपको अंदाजा तक नहीं है जो लोग बाहर से chicken खाते हैं या जो लोग chicken breast को ना लेकर आप whole chicken को करते हैं उससे body heat generate होती है उससे acne आपकी बाड़ी में generate होते हैं उससे acne की problem arise होती है तो उन चीजों को आप कम करें जितने इन fatty foods है जब जंक food तो आपको बिल्कुल बंद कर दिना है अगर आपको acne की problem है तो junk food is a main cause of acne जंक food को बिल्कुल बंद करें और जो अपनी fat की limit है जो आप fat consume करते हैं उस पर थोड़ी नज़र रखिए उस पर थोड़ा monitor करें कि आप कितना fat consume कर रहे हैं ज्यादा fatty food तो आप consume नहीं कर रहें तो उस पर अगर आप limit रखेंगे उस पर आप tap करेंगे तो आपकी acne की problem definitely कम हो जाएगी आपकी body के pores block नहीं होगे और acne की problem आपको नहीं होगी आपकी body में heat generate नहीं होगी अब बात आती है क्या exercise से आपको acne होती है यहाँ पर मैं दूसरे topic भी cover कर दे रहा हूं कि अगर exercise करते हैं आप तो आपकी जो body में excess heat होती है वो बहार आ जाती है पसीने के form में और जो लोग exercise करते हैं उनकी body पर acne की problem नहीं आती है उनकी acne की problem कम हो जाती है जित्ती ज्यादा होनी है वो कम हो जाती है क्योंकि उनकी body में excess heat है जो उनकी body heat generate नहीं होगी तो इस मिट से बाहर निकलिए दोस्तों कि body heat जिम जाने से जनुरेट होती है बलकि मैं बुरूँ कि body heat जिम जाने से कम होती है तो जिम ज़रूर जाए जिनने acne की प्रॉलम है वो जिम को बिल्कुल भी skip ना करे क्योंकि उनसे जिम जाना ज़रूर नहीं है कोई भी physical activity आप करें उसमें आपकी body heat भार आती है आप जितना fat access consume कर रहा होगा दिन में वो burn होता है तो यह ते मेरे आज की information कि egg white से body heat जनुरेट नहीं होती अगर आप पूरे whole egg consume कर रहे हैं तो उससे body heat जरूर जनुरेट होती है जितने भी fatty foods हैं जितने भी nuts हैं उसको आप limit करें उससे body heat जनुरेट होती है अगर आप ज़्यादा access amount में consume करते हैं अगर आप किसी भी चीज़ का access करेंगे तो उसमें नुकसान होगा body को उसके फाइदे कम हो जाते हैं उसका नुकसान ज़्यादा होता है तो हर चीज़ की एक limit तेह करिए दो serving nuts की होगी दिन में maximum 2 whole egg consume कर लिए एक चमल फ्लाक सीट का consume कर लिए तो इस limit से उपर आप ना जाएए तो यह तिमीर आज की information does egg causes body heat does egg causes acne तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो do give it a thumbs up और अभी तक अगर आपने में चैनल के सब्सक्राइब नहीं करा तो subscribe button बढ़ क्लिक करिए बिल्कुल free है इसका फाइदा यह होगा कि जब भी मेरे नेक्स वीडियो आएगा तो आप लोगों को पता लग जाए करेगा और जिन लोगों ने subscribe कर दिया है thank you very much और bell button बख्लिक करना ना भूलिये इससे आपको notification regularly मिस्दी रहेगी so this is अत्करशवाद्वा signing off for today बाई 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 बाई